नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajesh और स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel online assistant में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि awasiye जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र बिहार सरकार का ऑनलाइन कैसे अप्लाई करें, वो भी बिना किसी ओ टी पी के और बिना किसी Block के Block में गए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बिहार सरकार ने अपनी लोक सेवाओं के अधिकार के वेबसाइट को पूरी तरह से अब लॉन्च कर दिया है। पहले जो वेबसाइट्स थे बिहार सरकार के, उसमें तकनीकी समस्या आती रहती थी। दोस्तों ये केंद्र सरकार ने अडॉप्ट करवाया है सभी स्टेट्स को कि वो इस सर्विस का यूज़ करे। इसमें दोस्तों एक ही जगह पे आपको लगभग सारी सुविधाएं, सारी सर्विसेज मिल जाती हैं। दोस्तों आप जाति, awasiye, आय इस वेबसाइट से अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अन्य सर्टिफिकेट्स भी आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आप पेंशन भी अप्लाई कर सकते हैं और कुछ सर्विसेज अभी ट्रायल में है जो कि शुरू नहीं की गई हैं, वो भी कुछ समय के बाद शुरू कर दी जाएंगी। दोस्तों कोई भी सर्टिफिकेट का आपको अप्लाई करने के लिए यहाँ पे दो तरीके हैं। यहाँ तो आपको दोस्तों सबसे पहले नागरिक अनुभाग में आप खुद का पंजीकरण कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप एक अकाउंट बना सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं है, थोड़े से डिटेल्स को आप डाल के यहाँ पे name, valid email I D, mobile number और आप एक नया पासवर्ड बना के और यहाँ से स्टेट सेलेक्ट करके आप यहाँ से एक नया आईडी बना सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आप लॉगिन पे क्लिक करके यहाँ से लॉगिन भी कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर आप अकाउंट नहीं बनाना चाहते हैं तो आप सीधे यहाँ से awasiye जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों awasiye अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पे awasiye प्रमाण पत्र पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे एक मेन्यू उभर के सामने आएगा जिस पे तीन ऑप्शन रहेंगे, अंचलाधिकारी के स्तर से, अनुमंडल पदाधिकारी के स्तर से और जिला पदाधिकारी के स्तर से। तो आप सबसे पहले अंचल अधिकारी स्तर से ही अप्लाई करेंगे, तभी अनुमंडल से या फिर जिला से उस आप अप्लाई कर पाएंगे। तो अंचल अधिकारी स्तर पे क्लिक करें। दोस्तों यहाँ पे फॉर्म ट्वेल्व खुल के सामने आ जाता है। यहाँ पे आपको सिंपली कुछ नहीं करना, सिंपली इस फॉर्म को भर देना है। सबसे पहले लिंग सेलेक्ट करें। उसके बाद दोस्तों अभिवादन सैल्यूटेशन में आप श्री लगा सकते हैं या फिर कोई अभिवादन नहीं भी रख सकते हैं। दोस्तों जैसे ही आप इंग्लिश में नाम इनपुट कर लेंगे और स्पेस बटन दबाएंगे, वो ऑटोमेटिक हिंदी में अनुवादित होकर हिंदी वाले कॉलम में टाइप होता रहेगा। लेकिन अगर आपको नाम टाइप करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, हिंदी में आपका स्पेलिंग प्रॉपर नहीं आ रहा है, तो आप क्या करेंगे, वहाँ पे गूगल हिंदी इनपुट टूल का भी उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों सभी डिटेल को इनपुट करने के बाद आपका नाम पिता का नाम, माता का नाम और मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे मिलता है राज्य सेलेक्ट करने का ऑप्शन। इस पर क्लिक करके आप राज्य सेलेक्ट करें, उसके बाद अपना जिला सेलेक्ट कर लें। जिला सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको सब डिवीज़न, आपका अनुमंडल सेलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आता है आपका Block, Block का सेलेक्ट करें और आप इस पर ग्राम, अगर गांव में निवास करते हैं तो ग्राम पंचायत पे क्लिक करें। दोस्तों सभी डिटेल्स को डालने के बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शन जो है वो ऑप्शनल है, वैकल्पिक है। आप पिन कोड को यहाँ पे छोड़ सकते हैं, आधार संख्या को छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको फोटो पे क्लिक करना है। दोस्तों फोटो को अपलोड कर लेना है। फोटो को आपको ध्यान रखना है कि बीस के बी से ज़्यादा के साइज में हो, चालीस के बी, तीस के बी का साइज में हो, हो जाएगा। यहाँ पे आपको निवास का प्रकार सेलेक्ट करना है कि आप यहाँ पे स्थायी तौर पे निवास करते हैं या फिर अस्थायी तौर पे। पत्र पे आपको क्लिक करना है और वर्ड वेरिफिकेशन को यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों आपको प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। कृपया नाम की शुद्धता की जांच कर लें, मोबाइल नंबर की जांच कर लें, ईमेल की शुद्धता की जांच कर लें। एस एम एस और ईमेल के माध्यम से सूच, आपको सूचित किया जाएगा। दोस्तों आगे आने के बाद आपको आगे का प्रोसेस इस तरह से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको क्लिक है तो इनिशिएट ए न्यू एप्लीकेशन है, यहाँ से आप नया आवेदन कर सकते हैं। अगर आपने इसमें कुछ त्रुटि करी है आप एडिट भी कर सकते हैं और यहाँ से एनेक्सर पे क्लिक करके आप आधार कार्ड को यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइप में आपको देखने को मिल गया कि कई तरह के डॉक्यूमेंट है, आप इसमें से कोई भी एक दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधार कार्ड को सिलेक्ट किया, यहाँ पे चूज़ फाइल करेंगे और आधार को यहाँ अटैच करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आप चाहे तो अपने डिजी लॉकर से सीधे यहाँ पे फैच कर सकते हैं या फिर आप अपने स्कैनर से, प्रिंटर से यहाँ से स्कैन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों हमने यहाँ पे अपलोड करी है तो सेव एंड एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे। अब हमारा दस्तावेज जो है आधार कार्ड यहाँ पे अटैच हो चुका है। अब सबमिट पे क्लिक करेंगे। देखिए दोस्तों इस तरह से आपका जो रिसीविंग है, आपका जो रसीद है वो जनरेट हो जाता है। आपको अब अपने नज़दीकी Block में भी जाने की ज़रूरत नहीं है। आपके दिए गए नंबर पे एक लिंक भेजा जाएगा जब आपका सर्टिफिकेट तैयार हो जाएगा और आपको बस उस लिंक पे क्लिक करके सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर लेना है। बहुत ही सिंपल स्टेप्स हैं और बहुत ही आसानी से आप इसे कर सकते हैं। आप बिल्कुल इसे बिना किसी Block गए, बिना कहीं कोई डॉक्यूमेंट जमा किए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और इसका लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। तब तक के लिए जय हिंद।